आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज इकहत्तर हजार नवनियुक्त युवाओं को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नियुक्ति पत्र सौंपे। ये नियुक्ति पत्र देश भर में 45 जगहों पर लगे रोजगार मेलों में दिए गए। इस अवसर पर नवनियुक्त कर्मियों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि रोजगार मेला युवाओं के सशक्तिकरण और राष्ट्रीय विकास में उनकी भागीदारी को मजबूत करने के लिए सरकार का प्रयास है। उन्होंने यह भी कहा कि इस तरह के रोजगार मेले युवाओं के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार ने पिछले नौ वर्ष में नियुक्ति प्रक्रिया को अधिक पारदर्शी और साफ सुथरा बनाने के लिए प्राथमिकता दी है। उन्होंने बताया कि अब रिक्त पदों के लिए आवेदन करने और परिणाम प्राप्त करने की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन हो चुकी है। प्रदेश में भोपाल, जबलपुर और रतलाम में रोजगार मेलों का आयोजन हुआ। राजधानी भोपाल में आयोजित कार्यक्रम में प्रदेश के 241 युवाओं को नियुक्ति पत्र दिए गए। समन्वय भवन में आयोजित रोजगार मेले में केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र प्रदान किए। उन्होंने अपने संबोधन में युवाओं से कहा कि अब यह न समझें कि आप एक नौकरी में आ रहे हैं, बल्कि आप भारत माता की सेवा करने आ रहे हैं। रतलाम में केंद्रीय सहकारिता राज्य मंत्री बी एल वर्मा की उपस्थिति में आयोजित रोजगार मेले में एक सौ पैंसठ युवाओं को शासकीय सेवाओं के नियुक्ति पत्र प्रदान किए गए। वहीं जबलपुर में केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने डाक विभाग, भारतीय रेल, सीडीए और सीओडी के 250 युवाओं को नियुक्ति पत्र प्रदान किए। कार्यक्रम का आयोजन उत्सव सामुदायिक रेल भवन मदन महल में किया गया। प्रदेश में कल सुबह 10 बजे राज्य मंत्रिपरिषद की विशेष बैठक आयोजित होगी। इसमें युवाओं के लिए बनाई जा रही योजनाओं पर विचार कर निर्णय लिए जाएंगे। वहीं आज राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में स्पष्ट किया गया कि पंचायतों पर कोई टैक्स नहीं लगाया जाएगा। मंत्रिपरिषद द्वारा मध्यप्रदेश रेत खनन, परिवहन, भंडारण और व्यापार नियम 2019 में संशोधन का अनुमोदन किया गया। गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने मीडिया को बताया कि अब शासन की देखरेख वाले मंदिरों के पास 10 एकड़ तक की कृषि भूमि से होने वाली आय का उपयोग पुजारी कर सकेंगे। सरकार ने एससी और एसटी के विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति के लिए आय की सीमा छह लाख से बढ़ाकर आठ लाख रुपए कर दी है। राज्य शासन द्वारा दिव्यांगजनों की शिकायतें सुनने के लिए अलग से एक पोर्टल बनाया जा रहा है। सीएम हेल्पलाइन की तरह काम करने वाले इस पोर्टल पर केवल दिव्यांग ही शिकायत कर सकेंगे। यह पोर्टल सीएम हेल्पलाइन पोर्टल से लिंक होगा। शिकायत दर्ज कराने के लिए अलग से एक नंबर भी जारी किया जाएगा।
सामाजिक न्याय और दिव्यांगजन सशक्तिकरण मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बताया कि दिव्यांगजन अपने पेंशन प्रकरण, बीमा, दिव्यांगता प्रमाण पत्र जैसी तमाम आवश्यकताओं को पूरा करने में आ रही समस्याओं की दिव्यांग पोर्टल पर शिकायत दर्ज करा सकेंगे। उन्होंने कहा कि अगर कोई अधिकारी या कर्मचारी दिव्यांगों की मदद करने में कोताही बरतता है तो उसके विरुद्ध तत्काल कार्रवाई की जाएगी। टीकमगढ़ नेहरू युवा केंद्र द्वारा 19 मई को जिला स्तरीय युवा उत्सव INDIA दो आयोजित किया जा रहा है। यह कार्यक्रम केंद्रीय मंत्री, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय तथा टीकमगढ़ सांसद डॉक्टर वीरेंद्र कुमार के मुख्य आतिथ्य में उत्कृष्ट विद्यालय क्रमांक एक में होगा। इसमें जिले के लगभग 300 शहरी और ग्रामीण युवक युवतियां भाग लेंगे। बात खेल की। आईपीएल क्रिकेट में आज शाम साढ़े सात बजे लखनऊ के भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट स्टेडियम में लखनऊ सुपर जायंट्स का मुकाबला मुंबई इंडियंस से होगा। कल रात अहमदाबाद के NARENDRAMODI स्टेडियम में गुजरात टाइटंस ने सनराइजर्स हैदराबाद को चौंतीस रन से हराया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। नर्मदापुरम जिले में खनिजों के अवैध उत्खनन, परिवहन और भंडारण पर प्रभावी रोकथाम के लिए राजस्व, पुलिस, खनिज और होमगार्ड की संयुक्त टीम गठित की है और दस अस्थायी जांच चौकी स्थापित की है। शहडोल जिले में लाडली बहना योजना के तहत एक लाख अट्ठासी हजार से अधिक महिलाओं के आवेदन फॉर्म जमा हुए हैं। मंदसौर जिले के खिलचीपुरा गांव में मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान के तहत जनसेवा मित्रों द्वारा शासन की योजनाओं से संबंधित जानकारियां आम जनता को दी गई और बैतूल जिला मुख्यालय से लगभग सत्तर किलोमीटर दूर बैतूल परतवाड़ा हाईवे पर बारातियों से भरा एक ट्रक पलट जाने से पंद्रह यात्री घायल हो गए। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।